नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि ग्लाइकाइन्ड M टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, ग्लाइकाइन्ड M टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और ग्लाइकाइन्ड M टैबलेट की वज़ Glykind M Tablet को लेना recommended नहीं होता है. Glykind M Tablet का उपयोग Type 2 Diabetes में Blood Sugar Level को नियंतरण में करने के लिए किया जाता है. Glykind M Tablet ज्यादा Blood Sugar Level को कम करती है. शरीर में शुगर के लेवल को नियंतरण में रखना बहुत ही जरूरी होता है. क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेवल ज्यादा रहने की वज़े से Kidney Damage हो सकती है. आखों की देखने की द्रिष्टी कम हो सकती है. और शरीर की नसे Damage हो सकती है. इसलिए शरीर में शुगर के लेवल को नियंतरण में रखना बहुत ही जरूरी होता है. खाना खाने के दो घंटे बाद एक नॉर्मल व्यक्ती का ब्लड शुगर लेवल 140 से कम होता है. परी डाइबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को बिना दवाओं की मदद से नियंतरण में किया जा सकता है. परी डाइबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को नियंतरण में करने के लिए regular exercise और lifestyle वखान पान में बदलाव करके ब्लड शुगर लेवल को नियंतरण में किया जा सकता है. यदि किसी व्यक्ति का blood sugar level 200 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को diabetes की समस्या है Glykin M tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है Glykin M tablet के अंदर salt composition glyclogide और metformin होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को like करना न भूले अब हम discuss करेंगे कि Glykin M tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Glykin M tablet की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में Glykin M tablet की वज़े से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं जैसे सीने में जलन होना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्ध होना, दस्त, चक्कर आना और blood sugar level ज्यादा कम हो सकता है blood sugar बहुत ज्यादा कम होने पर जी मिचलाना, दिल की धड़कन का तेज होना, आखों से धुंदला दिखाई देना, पसीना आना, सिरचकराना, शरीर में कमपन, confusion होना और भूप का ज्यादा लगना आदी लक्षन शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम होने की वज़र से हो सकत हैं, अगर किसी व्यक्ती का blood sugar लेवल 70 mg पर deciliter से कम है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ती का blood sugar लेवल कम है, blood sugar लेवल बहुत ज्यादा कम होने पर sugar लेवल को ठीक करने के लिए शहिद, चीनी, glucose टैबलेट या फलो के जूस आदी में से आप किसी एक का सेवन कर सकते हैं, ग्लाइकाइंड M टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है, शुगर को अच्छी तरह से नियंतरण में करने के लिए आपको ग्लाइकाइंड M टैबलेट के साथ साथ regular exercise करनी चाहिए, चिंता वतनाव से बचना चाहिए, परियाप मात्रा में नीन लेनी चाहिए और यदी आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो वजन को कम करना चाहिए, ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको ग्लाइकाइंड M टैबलेट को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए, और आपको ग्लाइकाइंड M टैबलेट को लेने के बाद आपक कान रहना, कन्फ्यूजन होना, नीम अधिक आना और सांसों से बद्बू आना आधी लक्षन होते हैं, तो ये लक्षन शरीर में बलड शुगर लेवल ज्यादा होने के हो सकते हैं, अगर आपको इन में से कोई भी लक्षन होता है, तो आपको तुरंत ही डॉक्टर को बताना ऐसी स्थिती में आपका डॉक्टर दवा की डोस को बढ़ा सकता है, या दवा को बदल भी सकता है, लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर और टाइप वन डाइबिटीज होने पर ग्लाइकाइंड एम टैबलेट को लेना रिक्मेंडेड नहीं होता है, ग्लाइकाइंड एम टैबलेट को खाना खाने के साथ या खाना खाने के तुरंत बाद लेना रिक्मेंडेड होता है, ग्लाइकाइंड एम टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और शरीर में शुगर लेवल के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है इसलिए आपको Glykin M Tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्तर की सला के बिना Glykin M Tablet को नहीं लेना चाहिए अब हम जानेंगे कि क्या pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं Glykin M Tablet को ले सकती है या नहीं प्रेगनेंट महिलाओं के लिए Glykin M Tablet का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्तर जरूरत पढ़ने पर Glykin M Tablet को लेने की सला दे सकते है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Glykin M Tablet से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके